दोस्तों स्वागत है आप सभी का। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटे के अंदर राजस्थान का मौसम कैसा रहने वाला है, राजस्थान के अंदर आज रात से कल के 24 घंटों तक बारिश कैसी रहेगी, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। आज राजस्थान के अंदर काफी जिलों के अंदर बादल की आवाजाही रही, मेघ गर्जना के साथ हल्की बारिश भी हुई। अगले 24 घंटों के दौरान बारिश के अंदर बढ़ोतरी हो जाएगी, क्योंकि नया पश्चिम विक्षोभ उत्तरी राजस्थान के अंदर सक्रिय हो गया है और फिर से राजस्थान के अंदर मेघ गर्जना के साथ बिजली और ओले गिरने की संभावना जताई गई है। आज रात से ही उत्तर पश्चिम भागों के अंदर वेस्टर्न डिस्टर्ब का प्रभाव देखने को मिलेगा। हालांकि अभी भी राजस्थान के अंदर कुछ भागों के अंदर बादल छाए हुए हैं। बीकानेर संभाग के कई जिलों के अंदर यहां से मेघ गर्जना के साथ बिजली गिरने और आंधी तूफान की संभावना बनी हुई है, जिसमें बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर, झुंझुनू, चूरू और कुछ भाग नागौर के। बीकानेर संभाग के श्रीगंगानगर के अंदर तेज आंधी तूफान के साथ साथ मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई गई है। उत्तर पूर्वी राजस्थान की बात करें तो कुछ जगह पर आज रात को हल्की बारिश हो सकती है, जिसमें अलवर, भरतपुर, जयपुर, करौली, सवाई माधोपुर, इनके अलावा ज़्यादातर हिस्सों के अंदर मौसम शुष्क बना रहेगा। आज रात से ही बारिश की गतिविधियां शुरू हो जाएगी और कुछ जगहों पर ओले गिरने की प्रबल संभावनाएं बनी हुई है। दक्षिणी राजस्थान की बात करें तो यहाँ पे उदयपुर के अंदर भी बादल छाए हुए हैं। अगले 24 घंटों के दौरान यहाँ भी हल्की फुल्की बारिश हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर हिस्सों के अंदर मौसम शुष्क बना रहेगा। ज़्यादा खतरा बीकानेर संभाग के श्री गंगानगर के अंदर है, वहाँ पे किसानों की मुश्किलें और बढ़ गई है। मौसम की ताज़ा अपडेट जाने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।